आज हम आप लोगों को डीएनए और आरएनए में अंतर बताएँगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो देखिए। चलिए शुरू करते हैं। तो पहला अंतर है, डीएनए मुख्य रूप से केंद्रक के अंदर पाया जाता है, जबकि आरएनए कोशिका द्रव्य में और केंद्रक के अंदर केंद्रिका में पाया जाता है। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, जो डीएनए है ये केंद्रक के अंदर पाया जाता है, जबकि जो आरएनए है ये कोशिका द्रव्य और केंद्रक के अंदर केंद्रिका जो होती है इसमें पाया जाता है। अर्थात जो डीएनए है ये कोशिका के केंद्रक के अंदर गुणसूत्रों में पाया जाता है, लेकिन जो आरएनए है ये मुख्य रूप से कोशिका के कोशिका द्रव्य में पाया जाता है और केंद्रक के अंदर जो केंद्रिका होती है या जो न्यूक्लियोलस होता है उसमें आरएनए पाया जाता है। आते हैं दूसरे अंतर पर। दूसरा अंतर है, डीएनए दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं का बना होता है, जबकि आरएनए केवल एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला का बना होता है। मतलब जो डीएनए है ये डबल हेलिक्स होता है, या डीएनए में दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन से बनी कुंडलित संरचना होती है, जबकि जो आरएनए है यह सिंगल चेन होती है, अर्थात सिंगल स्टैंडर्ड होता है। फिर आते हैं अगले अंतर पर। डीएनए में डीऑक्सीराइबोज शर्करा के अणु होते हैं, जबकि आरएनए में राइबोज शर्करा के अणु होते हैं। तो डीऑक्सीराइबोज शर्करा डीएनए में पाई जाती है, अर्थात डीऑक्सीराइबोज शर्करा पांच कार्बन वाली शुगर होती है। जब डीएनए का स्ट्रक्चर आप लोगों को समझाया था तब बताया था कि इसके दो अणु जो थे वे एक दूसरे के साथ तीसरे और पांचवें कार्बन के साथ जुड़कर फास्फोडाइस्टर बांड बनाते हैं, जबकि आरएनए के मोनोमर राइबोन्यूक्लियोटाइड होते हैं, क्योंकि आरएनए में राइबोज शर्करा होती है। फिर आते हैं अगले अंतर पर। डीएनए में एडिनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और थाइमिन नाइट्रोजन बेस पाए जाते हैं, अर्थात जो डीएनए है इसमें पाए जाने वाले नाइट्रोजनी क्षारक कौन-कौन से हैं? एडिनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और थाइमिन, जबकि आरएनए में एडिनिन, ग्वानिन, साइटोसिन तथा यूरेसिल नाइट्रोजन बेस पाए जाते हैं। मतलब आरएनए में पाए जाने वाले नाइट्रोजन बेस या नाइट्रोजन क्षारक भी वही हैं, बस केवल थाइमिन की जगह पर इसमें यूरेसिल पाया जाता है। आप लोगों को बता दें कि जब मैंने डीएनए की रासायनिक संरचना समझाई थी तब बताया था कि डीएनए में दो प्रकार के नाइट्रोजन बेसेस पाए जाते हैं, प्यूरीन और पिरामिडीन। फिर प्यूरीन में दो प्रकार के क्षारक थे, एडिनिन और ग्वानिन। इसी तरह से पिरामिडीन में भी दो प्रकार के क्षारक थे, साइटोसिन और थाइमिन। अब यहाँ पर डीएनए और आरएनए में अंतर की बात की जाए तो डीएनए के पिरामिडीन क्षारक में जो थाइमिन है इसकी जगह पर आरएनए में यूरेसिल पाया जाता है, तो ये अंतर है। फिर अगला है, डीएनए में प्यूरीन तथा पिरामिडीन की मात्रा समान होती है, अर्थात एक अनुपात एक में पाई जाती है, जबकि आरएनए में प्यूरीन और पिरामिडीन की मात्रा समान नहीं होती है, अर्थात इनका अनुपात आरएनए में बराबर नहीं होता है, या कह लीजिए कि ये एक अनुपात एक में नहीं पाए जाते हैं। फिर अगला अंतर है, डीएनए में आनुवांशिक सूचनाएं संचित रहती हैं, जबकि आरएनए प्रोटीन संश्लेषण में भाग लेते हैं। मतलब जो डीएनए है ये आनुवांशिक पदार्थ है या जेनेटिक मटेरियल होता है, क्योंकि डीएनए आनुवांशिक लक्षणों की संकेत सूचनाओं को संचित करके रखता है और उन्हें पीढ़ी दर पीढ़ी पहुंचाता रहता है, उनका प्रसारण करता रहता है। यानी डीएनए के द्वारा ही माता-पिता के लक्षण उनकी संतानों में जाते हैं, जबकि जो आरएनए है ये प्रोटीन संश्लेषण से लक्षणों का निर्धारण करता है, यानी प्रोटीन संश्लेषण के द्वारा लक्षणों का निर्धारण करता है। मतलब आरएनए जीन्स की संकेत सूचनाओं के अनुसार लक्षणों के विकास के लिए आवश्यक प्रोटीन का संश्लेषण करता है। फिर आते हैं अगले अंतर पर। डीएनए में द्विगुणन की क्षमता होती है, जबकि आरएनए में द्विगुणन की क्षमता नहीं होती है। इनका निर्माण डीएनए से होता है। तो जो डीएनए है इसमें रेप्लिकेशन होता है, मतलब ये खुद ही दो भागों में बढ़ जाते हैं, जिसके कारण डीएनए की बिल्कुल वैसी ही कॉपी संतानों में जाती हैं, वैसी ही प्रतिलिपियां उनकी संतानों में जाती हैं, जबकि आरएनए में द्विगुणन नहीं होता है। फिर आते हैं अगले अंतर पर। डीएनए में उत्परिवर्तन होते हैं, मतलब डीएनए में आनुवांशिक रासायनिक परिवर्तन होते हैं, जबकि आरएनए में उत्परिवर्तन नहीं होते हैं, अर्थात आरएनए में आनुवांशिक रासायनिक परिवर्तन नहीं होते हैं। फिर अगला अंतर है, कोशिकाओं में डीएनए की मात्रा कम और जाति के अनुसार अस्थायी होती है। जो सेल होती हैं, जो कोशिकाएं होती हैं, इनमें डीएनए की मात्रा कम और जाति के अनुसार स्थायी होती है, जबकि जो आरएनए है इसकी मात्रा कई गुना अपेक्षा अधिक होती है, यानी डीएनए की अपेक्षा कई गुना अधिक होती है, लेकिन इसकी मात्रा स्थायी नहीं होती है, जबकि डीएनए की मात्रा स्थायी होती है।